यूपी में चुनावी रंग दिन ब दिन गहराता जा रहा है। पक्ष विपक्ष सभी शक्ति प्रदर्शन में लगे हैं। अब तक कांग्रेस ने छियासी उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है, जिसमें कई फेरबदल देखने को मिले हैं। आज राहुल गांधी पंजाब के दौरे पर रहेंगे, जहां वो माथा टेकेंगे तो कहीं रैली करेंगे। वहीं बीजेपी के चुनावी चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह ने भी अब अपना सियासी पत्ता खोल दिया है। जी हां, खबर मिली है कि अब अमित शाह यानी गृह मंत्री खुद यूपी मथुरा में प्रचार करेंगे और घर घर जाकर लोगों से मिलेंगे और वोट मांगेंगे। बांके बिहारी मंदिर में दर्शन के साथ दौरा शुरू होगा। इसके बाद वो कुछ गण्यमान्य लोगों से भी मिलेंगे। फिर शाम को वो ग्रेटर नोएडा में भी लोगों से मिलेंगे, जहां एक तरफ लगभग हर स्टेट में अलग-अलग मुद्दों पे आंदोलन जारी है। इस माहौल में यूपी में फिर से जीत दर्ज करा पाना बीजेपी के लिए कितना मुश्किल होगा, ये वक्त बताएगा। पर खुद अमित शाह का प्रचार में उतरना कुछ संकेत तो जरूर दे रहा है, क्योंकि यूपी का मामला अब काफी गंभीर है, क्योंकि यहाँ के लोगों ने गंगा में लाश बहते, ऑक्सीजन की कमी और गंगा किनारे बिछे लाशों की तस्वीरें देखी और इस पीड़ा को सहा भी है। अब ऐसे में पिछली जीत की तरह इस बार बीजेपी जीत का झंडा लहरा पाएगी या नहीं, ये आपको यूपी की जनता बताएगी। पर पार्टी में खलबली साफ देखी जा सकती है। योगी का रामराज इस बार बचाना इनके लिए मुश्किल हो रहा है, पर बीजेपी लगातार इस माहौल में भी जीत का दावा कर रही है। देखना दिलचस्प होगा कि इस बार का चुनावी दाव क्या होता है।